आज डिसकस करेंगे Galvanizing process के बारे में इसको हम Hot Dipping process भी बोलते हैं जो Galvanizing process है वो एक Metal coating process होती है इसके अंदर हम जो low melting point के metal होते हैं जिनका melting point low होता है जैसे zinc, cadmium, aluminium, tin इनकी हम coating करते हैं iron और steel के उपर जिनका melting point इनसे ज़ादा होता है इसमें जो iron और steel हैं ये cathode की तरह काम करते हैं जबकि zinc, cadmium, aluminium या tin ये anode की तरह काम करते हैं तो इसलिए इसको anodic coating भी बोला जाता है कि anode की coating करना किसी metal के उपर ये इसका फाइदा क्या है? ये corrosion से बचाता है तो corrosion को resist करने का काम ये coating करती है इसके अंदर हमारे पास प्रोसेस होती है zinc अगर हम zinc की coating करते हैं तो zinc plus iron और steel इन दोनों के बीच में प्रोसेस होती है जिससे iron और steel के ऊपर coating हो जाती है मानलीजिए iron की बार है तो इसके ऊपर coating हो जाती है zinc की जिससे जब ये atmosphere के contact में आता है या water के contact में आता है तो हमारा iron और जो low carbon steel है वो corrode नहीं होता उसको corrosion नहीं होता तो zinc की coating इसलिए की जाती है तो इसके अंदर कौन-कौन से steps है सबसे पहला जो step है हम जो metal है मानलीजिए कोई बार है हम इसको wash करेंगे ये iron की और steel की बार हम ले लेते हैं हम इसको water ले लेंगे और इसके अंदर इसको wash करेंगे इसको बोलते हैं rinsing rinsing मतलब कि जो बार है उसको water के थ्रू साफ करना उसके उपर से जो dirt है particles है उनको remove करना तो हम उसको wash कर लेंगे मैं इस water के अंदर धो लेंगे दूसरी जो process है वो है pickling उसको धोने के बाद सुखाने के बाद ये process pickling हम करते हैं pickling में क्या होता है एक container के अंदर dilute H2SO4 होता है dilute sulfuric acid हम इस बार को सुखाने के बाद जैसे हमने इसको dry किया सुखाया उसको अब हम इस dilute H2SO4 के solution में डाल देते हैं तो इससे क्या होता है इसके अंदर जो इस बार के अंदर कोई भी dirt particle थे dirt particle या impurities इसके साथ चिपकी हुई थी तो वो सब को बाहर निकाल देता है कोई भी scale इसके उपर था जो भी dust था scale था या impurities इसके साथ लगी हुई थी तो उसको वो साफ कर देता है अच्छी तरह pickling में तो इसको हम dilute H2SO4 में अच्छी तरह से साफ कर लेते हैं फिर उसके बाद हम इसको dry करते हैं और तुबारा से water के अंदर इसको दो लेते हैं फिर उसके बाद उसको सुखाते हैं फिर उसके बाद हम एक tank में हमारे पास होता है जींक जो मॉल्टन स्टेट में होता है मॉल्टन स्टेट में जींक और इस मॉल्टन जींक का टेंपरेचर जो होता है वो होता है लगवग 450 डिग्री सेल्सियस के करीब इस जींक के बिलकुल ऊपर यहां पर एक फ्लक्स की लेयर होती है जो ये molten flux की layer है ये zinc, ammonium, chloride की layer होती है इस solution के बिल्कुल molten metal के उपर flux की layer होती है इस tank के अंदर ये zinc molten metal 450 degree Celsius पे होता है तो ये flux क्या काम करता है flux oxide formation से बचाता है जो oxide formation बनेगी तो उसको होने से बचाएगा ये flux की layer तो अब जो ये बार है हम इसको इसके अंदर deep कर देंगे तो कुछ time के लिए हम इसको इसके अंदर रखेंगे ये according to structure होता है अगर छोटा है कोई part तो हम उसको कुछ minutes के लिए रखते हैं अगर कोई बड़ा part है तो उसको हम लगबग half है नावर के लिए भी इसमें रख सकते हैं उसके बाद हम जब इसको निकालेंगे ये flux की layer से होता हुआ निकलेगा और इसके उपर कोई भी oxide layer नहीं होगी और इसके उपर एक zinc की coating create हो जाएगी तो इस बार के उपर एक zinc की coating create हो जाएगी जो इसको सारी को cover करेगी अब ये corrosion resistance प्रोवाइड करेगी zinc की coating इसको ये zinc की coating है फर्दर हम एक और प्रोसेस कर सकते हैं अगर इसके उपर excessive zinc की coating हो चुकी है तो हम rollers लेते हैं और rollers के बीच से इस बार को गुजारते हैं जिससे क्या होता है जो excessive zinc की coating है वो साफ हो जाती है excess में नहीं रहती तो इस तरह से भी हम इसकी जो excess की coating है उसको remove कर सकते हैं हलकी सी rollers में से गुजारने के बाद तो इस तरह से zinc की coating की जाती है और इसको हम बोलते हैं galvanizing या फिर hot dipping process तो थैंक्यू वीडियो देखने के लिए और ज्याद अपडेटिड वीडियो के लिए आप मेरे चैनल learn and grow पे मुझे सब्सक्राइब कर सकते हैं थैंक्यू